Guys welcome to my channel. So guys guys आज का हमारा CSS Tutorial से रिलेटेड 41 वीडियो है और आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं बैकग्राउंड ब्लेंड मोड के बारे में। अब बैकग्राउंड ब्लेंड मोड क्या होता है? The background blend mode property defines the blending mode of every background colour और बैकग्राउंड इमेज। ये क्या शो करता है, क्या आपको डिफाइन करता है? ये शो करता है Blending Mode डिफाइन करता है। Blending Mode किसका? या तो वो हो सकता है दो इमेजेस का, या हो सकता है एक इमेज और कलर का, या दोनों कलर का। ठीक है, दोनों कलर का जो Blending Mode होता है वो तो आपको पता है कि ग्रेडियंट होता है। ठीक है, आप कलर पर भी अप्लाई कर सकते हैं, बट हम इसके ऊपर अप्लाई करेंगे इमेज प्लस कलर के ऊपर अप्लाई करेंगे कि Blending Mode कैसे यूज़ किया जाता है और कैसे विजिबल होता है आपको। ठीक है, अब Blending Mode अप्लाई करने के लिए आपके पास Blending Mode की कुछ वैल्यूज़ हैं। अब उसमें से हमारे पास जो इसकी फर्स्ट वैल्यू है वो है हमारे पास मल्टीप्लाई। ओके, तो फर्स्ट प्रॉपर्टी जो है, सॉरी फर्स्ट वैल्यू जो है वो है हमारी मल्टीप्लाई। इसको हम यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम सेटअप को तैयार करते हैं, एक इमेज यूज़ करते हैं और बैकग्राउंड यूज़ करते हैं। ओके, तो चलते हैं अपने एडिटर में। तो यहाँ पर मैंने एक फोल्डर क्रिएट किया हुआ है, इस फोल्डर को मैं ओपन कर लेता हूँ वी एस कोड के अंदर। ओके, तो ये मैंने ओपन कर लिया है वी एस कोड के अंदर इसको, और इसे मैंने एक बॉयलर प्लेट क्रिएट की हुई है और इसके अंदर हम अप्लाई करेंगे अपनी Blending Mode को। ठीक है, अब Blending Mode कैसे अप्लाई करना है उसके लिए मैं क्या करता हूँ, बॉडी सेक्शन के अंदर आता हूँ, यहाँ पर एक डिव लेता हूँ जिसको मैं क्लास दूंगा डिव डॉट इमेजेस। ठीक है, इसको मैंने क्लास दी है। अब हम क्या करते हैं, तो टारगेट कर लेते हैं इसी के अंदर ही, और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, स्टाइल टैग को ओपन कर लेता हूँ और इसके अंदर यहाँ पर हम क्लासेस लगाकर अपनी इमेजेस को करेंगे टारगेट। और यहाँ पर हम देंगे, सबसे पहले देंगे बैकग्राउंड इमेज। ठीक है, U R L, अब बैकग्राउंड इमेज दी है, बैकग्राउंड इमेज यू आर एल में क्या देंगे, इमेज का यू आर एल देंगे। अब वो क्या है हमारा, दिखाता हूँ आपको मैं। यहाँ पर फोल्डर के अंदर एक इमेजेस का फोल्डर बना हुआ है, उसके अंदर फोर इमेजेस हैं। ठीक है, जिसका नेम है one dot J P E G. और यहाँ पर हम अप्लाई करते हैं images slash one dot J P G. ठीक, इसको हमने सेव कर लिया है। अब चलते हैं क्रोम में, चेक करते हैं इसकी आउटपुट को कि इमेज हमारी बैकग्राउंड में आई है या नहीं आई। ओके, आउटपुट चेक कर रहा हूँ। यहाँ पर देखो एक भी इमेज आपको यहाँ पर शो नहीं हो रही है। इसके लिए क्या करना होगा, आपको करना होगा यहाँ पर इसको देनी होगी विड्थ। ठीक है, तो मैं इसको विड्थ देता हूँ हंड्रेड परसेंट। ओके, और इसको हाइट देता हूँ मान लीजिए सिक्स हंड्रेड पिक्सल, ठीक है। सेव करते हैं, क्रोम में आएंगे, रिफ्रेश करेंगे, देखिए हमारे पास इमेज यहाँ पर आ चुकी है। बट देखिए इमेज जो है मेरे पास वो रिपीट हो रही है बार बार, ठीक है। इसकी रेपिटेशन को कम करने के लिए, और देखो आपको टॉप पर इसमें क्या मिल रहा है, एक बॉट एक स्पेस मिल रहा है। तो पहले हम क्या करते हैं, उस स्पेसिस को भी हम कम कर लेते हैं। तो क्या करेंगे, वही अपना बॉडी सेक्शन के अंदर क्या करेंगे, मार्जिन पैडिंग ज़ीरो, तो मार्जिन ज़ीरो पिक्सल और पैडिंग भी ज़ीरो पिक्सल, ठीक है। सेव करेंगे, क्रोम में आएंगे, रिफ्रेश करेंगे, स्पेस कम हो चुका है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, बैकग्राउंड साइज़ देंगे इमेज को, तो बैकग्राउंड साइज़, बैकग्राउंड साइज़ क्या देना है, cover, C O V E R, cover. Save करेंगे और क्रोम में आएंगे, रिफ्रेश करेंगे, देखिए हमारी इमेज यहाँ पर जो है लग चुकी है फुल विड्थ के अकॉर्डिंग, ठीक है। इसकी हाइट अभी कम है, हाइट को हम थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेते हैं। अब क्या करना है, इसके अंदर हम अप्लाई करेंगे Blending Mode अपना। तो Blending Mode अप्लाई करने के लिए हमारे पास ब्लेंडिंग के लिए कुछ होना भी चाहिए। कलर देना है इसके बैकग्राउंड में, तो यहाँ पर अप्लाई करेंगे हम, यहाँ पर बैकग्राउंड कलर लिखेंगे। बैकग्राउंड कलर क्या देना है आपको, मान लीजिए मैं यहाँ पर दे रहा हूँ रेड कलर दे रहा हूँ, ठीक है। इसको सेव करता हूँ, क्रोम में आऊँगा, रिफ्रेश करूँगा। अब कलर यहाँ पर रेड आपको शो नहीं होगा, रिफ्रेश कर रहे हैं, रेड की शेड आती है हल्की सी, फिर गायब हो रही है, ठीक है। आपको कलर प्रॉपर शो नहीं होगा। अब कलर शो करवाने के लिए क्या करना होगा, Blending Mode अप्लाई करना होगा। अब Blending Mode हमारा क्या है, सबसे पहले हमारा है बैकग्राउंड, ठीक है, बैकग्राउंड ब्लेंड मोड, ठीक है। आपको ये अप्लाई करना है। ब्लेंड मोड में सबसे पहले वैल्यू क्या है हमारे पास, सबसे पहले वैल्यू है मल्टीप्लाई। जैसे आप इसको देंगे सेव करेंगे, क्रोम में आएंगे, रिफ्रेश करेंगे, देखिए जो कलर है वो इमेज में मिक्स हो चुका है, यानी कि जो हमारी इमेज थी वो एक कलरफुल थी, अब इसमें रेड कलर क्या हो गया है, मिक्स हो चुका है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ब्लेंड मोड हो गया है। आप कलर और चेंज करना चाहते हैं, रेड की जगह आप इसमें करना चाहते हैं ब्लू, तो देखिए ब्लू का Blending Mode इस टाइप से होगा, ठीक है। ये था Blending Mode सिंपल आपका कलर के ऊपर। अब देना चाहते हैं आप बैकग्राउंड में ग्रेडियंट, तो ग्रेडियंट कलर देने के लिए हमें क्या करना होगा, जो बैकग्राउंड कलर दिया है इसको हमने ऐसे कट कर देना है, ठीक है। और अपने बैकग्राउंड इमेज के अंदर आना है, यहाँ पर लगाना है कॉमा और कलर देना है इसको लीनियर ग्रेडियंट। अब लीनियर ग्रेडियंट में आप कलर कौन कौन से इसको देना चाहते हैं, सबसे पहले यहाँ पर मैं दे रहा हूँ ब्लू, ठीक है, और कॉमा रेड, कॉमा येलो, ये कलर आप देंगे, सेव करेंगे। देखिए बैकग्राउंड ब्लेंड मोड तो मैंने लगाया हुआ है, सेव करेंगे, क्रोम में आएंगे, रिफ्रेश करेंगे, देखिए यहाँ पर हमारा कलर जो है वो ब्लू रेड येलो, ये Blending Mode यहाँ पर हो चुका है। ठीक है, ये था हमारा Blending Mode कलर के साथ और ग्रेडियंट कलर के साथ। अगर आप Blending Mode दो इमेजेस के बीच में शो करना चाहते हैं वो कैसे होगा, तो हमने सिंपल क्या करना है, लीनियर ग्रेडियंट को ऐसे कट कर देना है। ठीक है, और यहाँ पर कॉमा लगाया हुआ है, यू आर एल लिखना है। यहाँ पर अपनी नेक्स्ट इमेजेस का आपने क्या देना है, यू आर एल देना है। तो इमेजेस फोल्डर के अंदर हमारे पास इमेज है, ट्राई करते हैं टू जे पी जी, सेव करेंगे, क्रोम में आएंगे, रिफ्रेश करेंगे, देखिए दोनों इमेजेस क्या हो गई हैं, ब्लेंड हो चुकी हैं। तो पहली इमेज थी कुछ इस टाइप से, ठीक है, और सेकंड इमेज थी ट्री टाइप से। दोनों को मिक्स किया तो उनका Blending Mode बन चुका है। अगर आप और इमेजेस को मिक्स करना चाहते हैं, यानी कि फर्स्ट में अगर आप फोर मिक्स करना चाहते हैं तो यहाँ पर टू की जगह कर दीजिए सिंपल फोर, सेव कीजिए, क्रोम में आइए और आकर आउटपुट चेक कीजिए। देखिए यहाँ पर दोनों इमेजेस क्या हो चुकी हैं, ब्लेंड हो चुकी हैं। ठीक है, ऐसी आप अपनी इमेजेस को एक दो तीन चार इमेजेस को अच्छी तरह से ब्लेंड कर सकते हैं। ठीक है, जस्ट ट्राई के लिए यहाँ पर हम थ्री को करते हैं, वन और थ्री को सेव करेंगे, क्रोम में आएंगे और चेक करेंगे आउटपुट। देखिए इस टाइप से ये ब्लेंड हो चुकी हैं। ठीक है, होप्स आपको समझ आया होगा मल्टीप्लाई वाली वैल्यूज़। अब मैं आपको यहाँ पर शो करवाता हूँ उसकी अदर वैल्यूज़ कौन-कौन सी होती हैं। मैं सारी आपको वैल्यूज़ यहाँ पर लिख के दिखाता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर मैं फटाफट सारी की सारी वैल्यूज़ यहाँ पर लिख देता हूँ। तो देखिए यहाँ मैंने वैल्यूज़ लिख दी हैं। फर्स्ट वैल्यू मल्टीप्लाई आपको मैंने दिखा दी है। अब हम अप्लाई करेंगे वन बाय वन स्क्रीन। तो स्क्रीन की मैं आपको चेक करता हूँ, कॉपी करता हूँ और चेक करते हैं Blending Mode मल्टीप्लाई की जगह स्क्रीन करेंगे, सेव करेंगे, क्रोम में आएंगे, रिफ्रेश करेंगे। देखिए इस टाइप से आपको स्क्रीन में शो होगा। ठीक है, आपको मैं सब वैल्यू शो करवाता हूँ। नेक्स्ट है हमारी ओवरले, ओवरले कॉपी करेंगे, एडिटर में आएंगे, यहाँ पर अगर पेस्ट करेंगे और सेव करेंगे, क्रोम में आएंगे, रिफ्रेश करेंगे, देखिए ओवरले में इस टाइप से आपको शो होगा। ओके, नेक्स्ट है आपकी डार्कन, डार्कन को सेव करेंगे, एडिटर में आएंगे और यहाँ पर अगर करेंगे आप इसको पेस्ट तो सेव करेंगे और चेक करेंगे तो डार्कन में कुछ इस टाइप से वो Blending Mode शो हो जाएगा। ओके, सबसे बेस्ट जो आपका Blending Mode है वो है मल्टीप्लाई। बाकी को आप ट्राई कर सकते हैं, अगर आपको जो भी अच्छा लगता है आप उसको वन बाय वन ट्राई कीजिए और जो अच्छा लगेगा उसको अपनी वेबसाइट के अंदर अप्लाई कीजिए। ठीक है, बाकी सबसे बढ़िया जो है, सबसे अच्छा जो लगता है वो मल्टीप्लाई ही है। ठीक है, मुझे भी अच्छा लगता है मल्टीप्लाई ही। ओके, अब नेक्स्ट यहाँ पे मैं अप्लाई कर रहा हूँ कलर। आप देख रहे हैं वन बाय वन कि कैसे उसके Blending Mode चेंज हो रहे हैं अगर हम चेंज करें तो, बट इतने लुक अच्छी नहीं आती कि जितनी लुक हमारी मल्टीप्लाई से आती है, ठीक है। सैचुरेशन है इस टाइप से ही, इसको आप सेव करेंगे, लगाएंगे इसमें और चेक करो आउटपुट कुछ इस टाइप से बिल्कुल ही अजीब से हो जाते हैं इमेजेस, ठीक है। और लास्ट है गया आपका एलिमेंसिटी, कॉपी करो और यहाँ पर आकर पेस्ट करो, सेव करो, आउटपुट चेक करो इस टाइप से, ठीक है। कुछ भी समझ नहीं आ रहा क्या हो रहा है, ठीक है। बट सबसे बेस्ट जो है मल्टीप्लाई है, उसको आप अलाई, अप्लाई करो, कलर के साथ अप्लाई करो, ग्रेडियंट के साथ अप्लाई करो। बाकी अगर आप एक्सपेरिमेंट करते रहेंगे सभी वैल्यूज़ के साथ जो आपको अच्छी लगती है आप वो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ये Blending Mode आपने फ़ोटोशॉप के अंदर भी देखा होगा, फ़ोटोशॉप के अंदर भी Blending Mode होता है, वही Blending Mode यहाँ पर भी है। आप CSS की हेल्प से इमेजेस में, कलर्स में ब्लेंडिंग आप कर सकते हैं, ठीक है। होप्स आपको ये Blending Mode टॉपिक समझ आया होगा। इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करना, इसको समझना अच्छे से, आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। So that's it for this video. I will see you in next video. Bye bye and take care.